आईए अब चलते हैं भारत की सांस्कृतिक राजधानी की ओर यह एक ऐसी भूमी है जहां उत्सवों की कोई सीमा नहीं दुनिया का सबसे आकरशक परेटन्स थल महाराजाओं की भूमी एक ऐसी भूमी जो सबसे अधिक लुभावने रंगों से सजी है और अपनी सांस्कृतिक खूबियों को दर्शाती है क्यों जी सोच में पढ़ गए चलिए कुछ और क्लोज दे देती हूँ राजपूताना के नाम से भी मशूर है या राजज इस राजज का कुछ हिस्सा रेगिस्थानी भी है हाँ जी मैं रंग रंगीले राजजस्थान की ही बात कर रही हूँ चमकीले चटकीले रंगों एवं जटल डिजाइन के घागरों में घूमर नित्य में जूमती हुई युवतियां और खूब भारी बड़ी और चटकीले रंगों की पगड़ी और सफेद धोती में पुरुष और साथ में चलता हुआ उटों का काफिला यह है यहां की रेगिस्थानी संस्कृती का द्रश्य राजस्थान की संस्कृती मेलों और त्योहारों की संस्कृती है यहां का घूमर नृत्य, कालबेलिया नृत्य, इसके अलावा कथापूली, भोपा, चांग, तेरताली, घिंदर, कच्छी घोरी, आदी मुख्य नृत्यों के प्रकार है यहां का कथपूली नृत्य भी विश्व प्रसिद्ध है यहां के लोग गीतों की बात करें, तो इनमें वीरगाथाएं, शाश्वत प्रेम की कहानिया और भक्तिगीत शामिल है जो धोलक, सारंगी, सितार और अन्य पारंपरिक वादियंत्रों के साथ गाए जाते हैं दिवाली, गंडगौर, तीज, मकर संक्रान्ती यहां के परमश्रध्य त्योहार हैं इसके अलावा कई उत्सवों और मेलों का आयोजन भी किया जाता है जैसे काइट फेस्टिवल, डेजर्ट फेस्टिवल, उट मेले, पुशकर मेला और जैपूर लिटरेचर फेस्ट और अगर खान पान की बात की जाए तो राजस्थान अपने विविद मसालों और मिठास के लिए प्रसिद्ध है यहां का दालबाटी चूर्मा, प्यास की कचोरियां, घेवर, दही से बने चाठ, मावा कचोरियां और अलग-अलग विराइटी की मिठाईयां हमारे स्वाद तंतुओं को खूब अकरशित करते हैं तो चलिए आपको ले चलती हूँ राजाओं, महलों, किलों और हवेलियों की भूमी शांदार राजस्थान की जलत दिखलाने